ये दोस्तों, आपका Ek Nazar Krishi चैनल में स्वागत है। देखिए, आज हम आपको एंगल के बारे में बताएँगे जो हमने एक वीडियो पहले भी डाली है और दूसरी वीडियो अब हम और डाल रहे हैं, क्योंकि एंगल जो है हमने बनाए हैं जो पहले भी जो है हमारे एंगल जो है मतलब ख़राब हो चुके थे, जो हमने एंगल के बारे में जो आपको जानकारी दी थी। तो आप देखिए, अब हमने एंगल तैयार किया है दो बाई दो का। तो ये एंगल है, ये देखिए इसमें जो है सरिया लग चुका है, ये कट के जो है ये तैयार है। इनकी हाइट सिर्फ नौ फुट की है, ये देखिए। बाकी तो है अभी एंगल जो है ये पूरे जो है ये करने को है, कटने को है। ये देखिए अभी जो है सिर्फ अभी हमने सिर्फ इतने किए हैं क्योंकि जो ये जो है ये देखिए ये इसमें सरिया लगा है, इसमें ऐसे सरिया लगता है ये। और इसमें जो है अब अभी हम क्या करेंगे, क्योंकि अभी हमारे पास इतना समय नहीं है जो हम इसमें सारे में पेंट कर सके, लेकिन अभी हम सिर्फ इसमें अध में हम पेंट करेंगे। जब हमारे ये पोल खड़े हो जाएँगे, वेल्डिंग तो उसके ऊपर होगी, वो भी हम बाद में बताएँगे। तो अभी जो है हम सिर्फ आपको एंगल बता रहे कि हमने कितने जो है एंगल को हमने ये करना है। तो अभी जो है हम सिर्फ एंगल जो है, ये एक एंगल यहाँ पे भी हमने बना के ये तैयार किया है। ये देखिए इसमें भी सरिया इस ढंग से लगाना पड़ता है, ये सरिया है क्योंकि इसमें भी इस ढंग से सरिया लगाना पड़ता है ताकि जो है ये एकदम कहीं मतलब सीमेंट इसको छोड़ ना दे और फिर ही जो है ये मतलब सही ढंग से जो है मतलब ये एंगल आपका बिल्कुल सही आएगा। तो अब हमने इसमें पेंट करना है, तो जैसे कि हमने ये पेंट करना है, ये देखिए अब इसमें पेंट हम सिर्फ थोड़ा-थोड़ा करेंगे क्योंकि पेंट अभी हम इसमें पूरा नहीं करेंगे क्योंकि इतना समय नहीं है अभी जो हम इसमें पेंट पूरा कर दें, क्योंकि अभी काम और भी बहुत है। लेकिन अभी तो सिर्फ हम इसमें एंगल खड़ा करना चाह रहे कि ताकि एंगल हमारा खड़ा हो जाए। और एंगल जो है मतलब खड़ा होने से और इसमें बजरी के साथ जो है इसको खड़ा कर दिया जाए ताकि फिर उसके बाद जो है वेल्डिंग होगी। अगर हम अभी वेल्डिंग रंग कर देते हैं तो जैसे ये हमने ये रंग किया है, अगर अभी हम इसमें सारे में रंग करेंगे और जब इसमें ऊपर से वेल्डिंग होगी तो वेल्डिंग होने से क्या होगा, इसमें रंग भी जल जाएगा और रंग जलने से फिर बाद में दोबारा हमारे को रंग फिर से वैसे ही करना पड़ेगा। इसलिए अभी हम सिर्फ इतना कर रहे कि मतलब बहुत कम इसमें रंग दो दो फुट तक कर रहे, क्योंकि दो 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 फुट जो है ये ज़मीन में लग जाएगा नीचे, क्योंकि दो फुट की गहराई देनी पड़ेगी। तो इसमें जो है हम सिर्फ ढाई फुट तक ही रंग करेंगे और रंग करने के बाद जो है इसमें इसको सूखने देंगे। सूखने से जब ये रंग सूख जाएगा तो दो दिन के बाद जो है ये फिर हम इसमें खड्डे में इसको डाल लेंगे और इसको एंगल को हम खड़ा कर देंगे, ताकि हमारा एंगल बिल्कुल सही मिट्टी में भी जो है ख़राब ना हो सके। हम इसको इस ढंग से जो है ये करेंगे। ये देखिए, तो अब इसमें रंग जो है हो चुका है, सिर्फ थोड़ी जो कमी है इसमें वो भी इसमें हम पूरी करेंगे। ये तो अपनी इच्छा है, चाहे इसमें पेंट जौन सा मर्जी कर लो, चाहे सिल्वर पेंट कर लो या चाहे जौन सा मर्जी हो, तो आप अपने इसकी बात है, जैसा किसी को रंग अच्छा लगता है वैसे ही ये जो है उस ढंग से कर सकते हैं अपने इससे। तो अब देखिए ये सिर्फ दो फुट ढाई फुट का जो हमने ये रखा है, तो ये देखिए इसमें हमने दो दो फुट तक जो है ऊपर से रंग किया है। ये देखिए ढाई फुट है वैसे ये रंग जो है यहाँ तक है, इतना है, क्योंकि इतना जो है आधा जो है ये दो फुट जो है ज़मीन में चला जाएगा, बाकी जो है ये ऊपर रहेगा। तो ये ज़मीन में अब ये भी देख लीजिए आप कि जैसे हम इस एंगल को जब हम इसमें खड़ा करेंगे खेत में तो इसकी हाइट हमने नौ फुट रखी है, तो दो फुट का हमने खड्डा बनाया है, दो फुट जो है ये गहरा चला जाएगा और सात फुट हाइट जो है इसकी एंगल की ऊपर रहेगी, ताकि हमारा एंगल जो है मतलब डाउन ना रहे। जैसे कि हमने ये एंगल बनाया है, अब ये देख लीजिए आप, इसको भी देख लीजिए। अब इसमें हमने रंग नहीं किया है, ये हमने सिंपल बनाया है, क्योंकि ये लगेगा भी अकेला ही।
ये देखिए तो ये पूरा जो है नौ फुट का है और दो फुट का दो इंच का जो इसमें ऊपर लग गया तो ये नौ फुट दो इंच जो है ये हमारा एंगल इस टाइम बन के तैयार हुआ है। लेकिन अब जो हम एंगल दूसरे लगाने जा रहे हैं, ये एंगल जिसमें रंग भी किया है, अभी तक तीन एंगल में कर चुके हम रंग, जो हम इसमें इसको लगाने जा रहे हैं, इसमें एंगल भी दूसरे सिस्टम से लगेगा, उसकी वीडियो हम बाद में डालेंगे। ये भी हम आपको बताएँगे कि हम किस ढंग से इसको लगाएँगे। जिस टाइम इसको लगाएँगे तो उसकी वीडियो भी हम डालेंगे। अभी तो हम सिर्फ इस एंगल को तैयार कर रहे हैं। एंगल और खड्डे हमने तैयार कर दिए हैं और रोड़ी और रेत का ढेर जो है हम लगाने जा रहे हैं। इसको रोड़ी भी और ढेर भी हम दिखाएंगे कि हमने किस ढंग से और क्या रेशो रखी है, तो ये भी हम आपको बताएंगे। अभी तो सिर्फ हम सिर्फ एंगल का जो है हम आपको बता रहे थे। तो थैंक यू दोस्तों, बने रहिए हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए इस चैनल को, सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। और जब ये हमारी वीडियो इसमें सारे एंगल हम तुम्हारे तैयार होंगे तो हम इस वीडियो को जो है उसमें अवश्य इसकी भी वीडियो बनाएंगे और वीडियो में आपको हर एंगल के बारे में भी बताएंगे कि किस ढंग से एंगल और तारों के निशान जैसे भी लगते हैं वो हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो थैंक यू दोस्तों, बने रहिए हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए इस चैनल को, सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। धन्यवाद।